हेलो बच्चों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम शिक्षा निदेशालय द्वारा दी गई class 7 की worksheet 35 डिस्कस करेंगे। सब्जेक्ट है बच्चों इस worksheet का विज्ञान और डेट है इस worksheet की 19 Feb 2021। Worksheet को स्टार्ट करने से पहले आप सब बच्चे, जिन बच्चों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे बच्चों। तो आज की worksheet हम स्टार्ट करते हैं। आज की worksheet में हम पढ़ेंगे, हमारे चैप्टर का नाम है पादपों में पोषण और आज का हमारा टॉपिक है मृतजीवी एवं मृदा के मृदा में पोषकों की पुनःपूर्ति किस प्रकार की जाती है, वो आज हम सीखेंगे। तो देखते हैं आज की worksheet हम। तो निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में सही विकल्प का चयन करें। तो यहाँ पे आपको कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं और इसमें आपको सही विकल्प का चूज करना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन जैसे, वे पादप जो सड़े गले और मृत पदार्थों से अपना पोषण प्राप्त करते हैं डैश कहलाते हैं। तो इस प्रकार के पादप को हम क्या बोलते हैं बच्चों? मृत जीवी कहते हैं, क्योंकि मृत पदार्थों से अपना भोजन लेते हैं इसलिए उनको बोलते हैं मृत जीवी बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका, तो फर्स्ट का आप कर देंगे मृत जीवी। सेकंड है, वे जीव जो वायुमंडलीय नाइट्रोजन को विलय घुलनशील पदार्थों में परिवर्तित कर देते हैं। तो उस उस जीव को हम क्या बोलते हैं? जो वायुमंडल से नाइट्रोजन लेके उसे घुलनशील बना देता है, उसको हम बोलते हैं रा, राइजोबियम। तो सेकंड का आंसर हो जाएगा आपका ए, ठीक है, राइजोबियम। और फर्स्ट का था आपका बी बच्चों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसका हम। थर्ड पार्ट है हमारा मिलान करना है हमें। तो हमें देखते हैं मशरूम। मशरूम क्या है बच्चों? हमारा मृत जीवी है। वो क्या है? मृत पदार्थों से अपना भोजन ग्रहण करता है। तो फर्स्ट को आप बी के साथ मैच कर देंगे। सेकंड है लाइकेन। लाइकेन क्या हमारा शैवाल और कवक की श्रेणी में आता है। तो सेकंड को हम ए के साथ, ए के साथ मैच कर देंगे। नेक्स्ट है दाल। दाल क्या होती है बच्चों? आपको यहाँ पे दिख नहीं रहा है, दाल होती है हमारी फलीदार पादप। तो दाल को हम फलीदार पादप के साथ मतलब ई के साथ मैच कर देंगे। नेक्स्ट है पादप पोषक। पादप पोषक क्या होते हैं? वो क्या होते हैं? हमारा पोषक तत्व क्या है पादपों के लिए? नाइट्रोजन है। तो फोर्थ को हम सी के साथ मैच कर देंगे। सहजीवी संबंध, तो ये हमारा डी पार्ट बच गया, तो इसको हम फिफ्थ को डी के साथ मैच कर देंगे। तो सहजीवी संबंध क्या होता है? वे जीव एक साथ रहते हैं और आवास एवं पोषक तत्व साझा करते हैं। मतलब आपस में रहते हैं तो आपस में जो दो जीव आपस में रहते हैं तो एक दूसरे के साथ वो शेयरिंग करते हैं आवास की और पोषक तत्वों की, वो कहलाते हैं सहजीवी संबंध। तो फर्स्ट को आप बी के साथ मैच कर देंगे, सेकंड को आप ए के साथ मैच कर देंगे। तो इस प्रकार आप अपने मैचिंग कंप्लीट कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इस worksheet का हम। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुच्छेद पढ़ने के पश्चात दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। तो अनुच्छेद पढ़ते हैं हम, कुछ जीव एक दूसरे के साथ रहते हैं तथा अपने आवास एवं पोषक तत्व की साझेदारी करते हैं, इसे सहजीवी संबंध कहते हैं। तो सहजीवी संबंध जो जीव आपस में रहते हैं और आपस में वो आवास और पोषक तत्व शेयर करते हैं, तो उसे बोलते हैं सहजीवी संबंध।
उदाहरण के लिए क्या है कि कुछ कवक वृक्षों, पेड़ों की जड़ों में रहते हैं, वृक्ष कवक को पोषक प्रदान करते हैं और बदले में उन्हें जल एवं पोषकों के अवशोषण में सहायता मिलती है। तो मान लीजिए आपका पेड़ है, ठीक है, और इसके नीचे क्या रहते हैं बच्चे, यहाँ पे हमारे कवक रहते हैं। तो कवक क्या करता है, कवक क्या करता है, वृक्ष वृक्ष क्या करता है, कवक को पोषक तत्व प्रदान करता है और वृक्ष कवक से क्या लेता है, जल एवं पोषक तत्वों के अवशोषण, मतलब जो जड़ में जड़ में हमारे पास जो जल आता है और पोषक तत्व आता है वो कवक अवशोषित करके पेड़ तक पहुंचा देता है। तो इस प्रकार क्या दोनों आपस में डिपेंड कर रहे हैं, तो ये क्या कहलाते हैं, सहजीवी कहलाते हैं और इनका संबंध क्या कहलाता है, सहजीवी संबंध कहलाता है। तो वृक्ष के लिए इस संबंध का विशेष महत्व और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कहलाता है। क्वेश्चन हमारा इस इस पैराग्राफ से रिलेटेड, सहजीवी संबंध में रहने वाले जीव किस प्रकार एक दूसरे को लाभान्वित होते हैं? तो इसका आंसर आप लिखेंगे यहाँ से, कुछ कवक वृक्षों पेड़ों की जड़ में रहते हैं और यहाँ से लेकर आप यहाँ तक इसका आंसर लिख देंगे, ठीक है। तो आप एक पूरा पूरा यहाँ पे लिख देंगे। नेक्स्ट है, उचित विकल्प का चयन कर रिक्त स्थान भरे। तो कवक के बीजाणु डैश जैव पदार्थ पर अंकुरित होकर नए कवक को जन्म देते हैं। तो मान लो कोई वस्तु है, उस पर अगर कवक के जीवाणु हैं तो उसको किस प्रकार का एनवायरनमेंट चाहिए, तो उसको चाहिए नम और उष्ण, तभी वो दूसरे अपने जैसे कवक को जन्म देते हैं। तो इसमें आप लिखें नम और उष्ण, ठीक है। तो आप इसमें लिख दें नम और उष्ण, ठीक है बच्चों। तो पूरी worksheet हमारी कंप्लीट हो गई है। अगर आपको worksheet समझ में आई, अच्छी लगी है तो जल्दी से जल्दी बच्चों आप मेरे चैनल rishabh Computer Classes को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें बच्चों, कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। Thank you, have a nice day बच्चों।